हेलो एवरीवन, welcome है आपका आपके अपने चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Ful elastic pant की कटिंग करेंगे और 40 हिप साइज के अकॉर्डिंग इस पैंट की हम कटिंग करने वाले हैं। आपका कोई भी मेजरमेंट हो, आप इसी फार्मूले से आप पैंट की कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, मैंने कपड़ा यहाँ पर बिछाया हुआ है। विड्थ वाइज कपड़े को फोल्ड कर लिया है मैंने, यानी कि किनारी से किनारी कपड़े की मिलाते हुए इसको फोल्ड किया है। और सबसे पहले हमने कपड़े को इक्वल करना है। कोई भी हम कटिंग करते हैं तो सबसे पहले हमने कपड़े को इक्वल करना होता है। अब देखिए यहाँ पर ढाई इंच पर मैं ये मार्क लगा रही हूँ इलास्टिक के लिए। तो इसमें हम Ful elastic लगाने वाले हैं इस पैंट में, बेल्ट वाली हम नहीं बनाएंगे। तो ढाई इंच पर मैंने ये मार्क लगा लिया है और इसको हम सीधा कर लेंगे। और pantcutting करने के लिए पहले हमने फ्रंट पार्ट जो होते हैं वो कटिंग करने हैं, तो उसके लिए हम मार्किंग करेंगे। अब देखिए जो हमने मार्क लगाया है इलास्टिक के लिए, वहां से हम पैंट की लेंथ जितनी भी आपने अपनी रेडी रखनी है वो लेंथ आप यहाँ पर मार्क कर लीजिए। तो यहाँ पर 39 इंच मैंने पैंट की लेंथ रखनी है, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर मार्क लगा लिया है। और फोल्डिंग के लिए आप जितनी चौड़ाई आप फोल्डिंग की रखना चाहते हैं, यानी कि कपड़े की जो आप फोल्ड करेंगे कपड़े को कितना चौड़ा आप रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप ले लीजिएगा। दो इंच लेना चाहें या ढाई या तीन, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ढाई इंच पर मार्क लगा लिया है। ये कैमरे में नहीं आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको मैं बाद में यहाँ पर से दिखा देती हूँ। तो अब देखिए किनारी वाली साइड है कपड़े की, मैंने पहले भी बताया है आपको। और ये देखिए हमारा हिप साइज है यहाँ पर 40 इंच। तो अब यहाँ से हम इसको फोर से इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा यहाँ पर ये 10 इंच आता है, ठीक है। आपका कोई भी साइज हो, हिप का साइज आपने लेना है, कमर का साइज नहीं लेना है pantcutting करते समय। उसको हमने फोर से डिवाइड करना है, जो भी आपका आता है वो आपने ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने ये यहाँ पर 10 इंच पर मार्क लगा लिया है। अब हमने यहाँ पर लूजिंग कितनी लेनी है वो आप देख सकते हैं। 10 इंच पर हमने मार्क लगा लिया, उसके बाद हमने 2 इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लेना है, ठीक है। 1 इंच हमारा लूजिंग के लिए जाएगा और 1 इंच हमारा स्टिचिंग में भी चला जाएगा। तो यहाँ पर टोटल हमने 2 इंच एक्स्ट्रा लेना है। फ्रंट पार्ट की हम कटिंग कर रहे हैं, ये ध्यान रहेगा आपको। तो ये टोटल हमारा यहाँ पर 12 इंच हो गया है। और अब हम आसन के लिए मार्क लगाएंगे। तो आसन के लिए भी हमने यहाँ से लगाना है। आप देख सकते हैं जहां से हमने इलास्टिक के लिए छोड़ा हुआ है कपड़ा, वहां से हमने इंच टेप को रखा हुआ है। और 12 इंच ही हम यहाँ पर आसन ले लेंगे। जितना हम कमर के लिए मार्क लगाएंगे उतना ही हम आसन लेंगे। तो यहाँ पर 12 इंच पर मैंने मार्क लगा दिया है और इसको यहाँ से इस तरीके से सीधा कर देंगे। और अब देखिए जो यहाँ से हम इसमें आसन के लिए गोलाई डालेंगे, यानी क्रोच एरिया जो है उसमें हम गोलाई डालेंगे। तो यहाँ से हमने कितना लेना है, तो ये देखिए यहाँ पर ये मैंने ढाई इंच ले लिया है। ये स्टैंडर्ड साइज के लिए ढाई इंच बिल्कुल सही रहता है। अगर हैवी साइज है तो आप यहाँ पर तीन इंच भी ले सकते हैं। अगर आप किसी बिल्कुल ही पतले बंदे का बना रहे हो तो आप यहाँ पर दो इंच भी ले सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ से हमने सेंटर करना है तो यहाँ पर हम कई बार गलती कर देते हैं, जो कि हमारी पैंट है, जो पैंट की साइड की सिलाई होती है वो हमारी घूमती है। वो किस कारण से घूमती है तो वो मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। जैसे कि हम यहाँ से जो सेंटर करते हैं पैंट का, सेंटर के लिए जो मार्क लगाते हैं, तो उसको हम देखिए यहाँ से हमने इसका सेंटर करना है ये इस तरीके से, और इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे इंच टेप को और यहाँ पर हम सेंटर कर लेंगे। ठीक है, कई बार क्या होता है कि जो हमने क्रोच एरिया वहां तक बढ़ाया है ढाई इंच, वहां से नहीं करते हैं, जो हमने ये कमर के लिए लिया हुआ है यहाँ से हम सेंटर कर लेते हैं, तो उससे हमारी पैंट घूमती है। अब देखिए जितना सेंटर हमने यहाँ पर किया है उतना ही हम नीचे की साइड कर लेंगे, जहां से हम मोरी बनाएंगे पैंट की। ये देखिए, तो यहाँ पर भी मैंने इसका सेंटर कर लिया है। अब देखिए जो जितनी हम खुली रखेंगे मोहरी को, तो यहाँ पर मैंने आठ इंच खुली रखना है मोहरी को, पैंट को। तो ये स्ट्रेट जो है पैंट बनेगी। तो इसमें दोनों साइड से चार चार इंच पर मैं ये मार्क लगा लूंगी। जो हमने सेंटर के लिए मार्क लगाया है उसके दोनों साइड चार चार इंच पर हम मार्क लगा लेंगे। जितना ही हमारी रेडी मोरी रहेगी वो मार्क हम यहाँ पे लगाएंगे। इसमें कोई भी लूजिंग वगैरह हम नहीं देंगे, वो लूजिंग हम देंगे बैक पार्ट की जब कटिंग करेंगे तो उसमें। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर भी एक हम मार्कर लगा लेंगे जो हमारा क्रोच एरिया है इसके बिल्कुल बराबर में, क्योंकि इसमें हम पैंट की इसको सेप देंगे तो उसमें आसानी रहेगी। तो अब देखिए फ्रेंड्स, सेफ पट्टी से हम इसमें जो है दोनों मार्क मिला लेते हैं, लेकिन कई जो फ्रेंड्स होते हैं उनको दिक्कत होती है कि जैसे कि किसी के पास सेफ पट्टी नहीं होती है तो वो इस तरीके से सेफ इसको कैसे दें। तो उनके लिए मैं आपको बता रही हूँ कि इंच टेप से भी आप इजीली इसमें सेफ दे सकते हैं। तो ये देखिए इंच टेप को मैंने इस तरीके से रखा है, थोड़ा सा अंदर की साइड हमने इसको घुमाव देते हुए यहाँ पर जो है मार्क लगाना है। बिल्कुल इंच टेप को स्ट्रेट नहीं रखना है, दोनों मार्क से मिलाते हुए थोड़ा थोड़ा हमने अंदर की साइड इसमें गोलाई की सेप देते हुए इसको मिलाना है। ठीक है, तो इस इस साइड से मैंने इसको मिला दिया है। अब इस साइड से भी हमने जो ये मार्क लगाया था यहाँ से इंच टेप को रखेंगे। देखिए अंदर की साइड हम इसको घुमाव देते हुए हम इस तरीके से ये मार्क लगाएंगे, यानी कि अंदर की साइड हमने इसमें थोड़ी सी गोलाई की सेप देनी है, ये इस तरीके से। ठीक है, तो ये सेप मैंने दे दी है, आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट जो है ये सेप आएगी हमारी। तो यहाँ पर मैं सेफ पट्टी से भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए जैसे हमने ये सेफ पट्टी इस तरीके से रखनी थी और इस तरीके से ही हम इसमें सेफ देते, तो ये देखिए बिल्कुल यहाँ पर परफेक्ट हमारी सेफ की जो है मार्किंग हुई है पैंट की, ये देख सकते हैं आप।
तो आप भी इजीली कर सकते हैं। अगर आपके पास सेफ पट्टी नहीं है तो आप इंच टेप से भी इसमें सेफ दे सकते हैं। अब देखिए इस साइड भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। अगर थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। ये देखिए, और ये स्ट्रेट पैंट है। अगर आपको ज़्यादा ही फिटिंग में चाहिए तो आप जो सेफ पट्टी है उसको बिल्कुल नीचे की साइड करते हुए इसमें सेफ दीजिएगा। ठीक है, अब देखिए ये भी मैंने मार्क लगा दिया है। अब इसमें देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा ये अंदर की साइड आ रहा है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप यहाँ इस तरीके से लगा सकते हैं इसमें सेफ। तो अब देखिए यहाँ से जो ये कॉर्नर बनता है इस साइड, जो हमारी किनारे वाली साइड है, आपको मैं बता रही हूँ, ये देखिए। तो इसको भी हमने जो सेफ पट्टी है उसको इस तरीके से रखना है, ये देखिए, और इसको सेफ दे देनी है, ठीक है, ताकि जो हम इसकी स्टिचिंग करेंगे तो यहाँ से जो है हमारी पैंट कॉर्नर सी की तरह जैसे कि बाहर नहीं निकलेगी, ठीक है। तो फिर वो दिखने में स्टिचिंग करने के बाद अच्छी नहीं लगती है, तो यहाँ से हमने इसको सेफ देनी है गोलाई करते हुए। तो यहाँ पर फ्रंट पार्ट की हमारी मार्किंग हो गई है। अब यहाँ पर हम कटिंग कर लेते हैं। जो हमने मार्किंग की है बिल्कुल उसी के ऊपर हमने इसकी कटिंग करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कटिंग कर लेती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ बैक पार्ट में हमने इसकी कटिंग किस तरीके से करनी है। तो बैक पार्ट के लिए भी हमने कपड़े को इसी तरीके से बिछाना है जैसे हमने फ्रंट के लिए बिछाया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक पार्ट के ऊपर मैंने ये फ्रंट पार्ट इस तरीके से रख लिया है, ठीक है। अब देखिए किनारे वाली साइड हमने बिल्कुल इसको मिलाते हुए रखा हुआ है क्योंकि इस साइड से हमने कोई लूजिंग वगैरह नहीं डालनी है। और बैक साइड को हमने ऊपर की साइड ये देखिए ढाई इंच हमने इसको बढ़ाते हुए कपड़े को रखना है, ठीक है। यानी कि फ्रंट पार्ट को हम ढाई इंच नीचे की साइड रखेंगे। और ये देखिए इस साइड से मैं ये मार्क लगा देती हूँ क्योंकि यहाँ से हमने बिल्कुल इसी पर कटिंग करनी है। और अब देखिए जो हमारी बैक साइड है उसमें हमने मार्किंग कर, कैसे करनी है, ठीक है। अब देखिए जो इस तरीके से ये हम पैंट बिछा लेंगे। इस साइड से हमने मार्किंग कर दी है फ्रंट वाली साइड से जो हमारी वाली साइड है। अब देखिए जो हमारा क्रोच एरिया है यहाँ से हमने इसमें थोड़ा सा चेंज करना है। ये देखिए जो हमारा आसन है, ये जो कॉर्नर सा है, यहाँ से हम इस तरीके से स्केल को रखेंगे और बिल्कुल स्ट्रेट एक लाइन कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए जितना हमारा क्रोच एरिया होता है बिल्कुल उसी को हमने सीधा ऊपर की साइड मिला देना है इस तरीके से। अब यहाँ से फिर हम आसन के लिए मार्क लगा लेंगे। तो यहाँ पर ये दो इंच पर हम लगाएंगे, ये देखिए, तो इस तरीके से सीधा मार्क कर देंगे और यहाँ से गोलाई की सेफ दे देंगे।
ये बैक साइड का हमारा आसन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर नीचे की साइड हमने इसमें लूजिंग कितनी देनी है, वो यहाँ पर दो इंच हमने देनी है। तो दो दो इंच पर हम इस तरीके से इस पे मार्क लगा लेंगे और फिर इसको मिला लेंगे, या फिर आप इसको सेफ पट्टी से मिला लीजिएगा। तो बॉटम साइड भी मैंने इस पर मार्क लगा लिया है, जितनी हमने लूजिंग दी है दो इंच की, नीचे तक हम बराबर इसमें लूजिंग देंगे। और ये देखिए सेफ पट्टी इस तरीके से रखनी है और यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे इसका। और ये देखिए थाई पर भी हम, अगर आपको फिटिंग चाहिए तो आप थाई का भी मेजरमेंट ले लीजिएगा और उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मार्क कीजिए। तो फ्रेंड्स ये जो पैंट मैंने बनाई है ये बिल्कुल फिटिंग में मैंने नहीं बनानी थी, इसको स्ट्रेट पैंट जो है थोड़ी सी लूज करके ही मैंने बनानी थी, तो इसका मैंने फिर थाई का मेजरमेंट इसमें नहीं लिया था, तो ये लूज पैंट जो है हम बना लेंगे तो बिल्कुल ही सही आएगी उनको जिनका मेजरमेंट है। तो अब देखिए यहाँ से मैं इसको कटिंग कर लेती हूँ। इस साइड से बिल्कुल इसी के साथ साथ कटिंग किया है और दूसरे साइड से जो हमने मार्किंग की हुई है उसके ऊपर हम कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने कटिंग कर ली है इस तरीके से। और अब आपको यहाँ से नीचे की साइड में दिखा देती हूँ किस तरीके से मैंने मार्क किए थे, जो कि आपको नजर नहीं आ रहे थे। तो इस तरीके से हमने ये मार्क किए हुए हैं जो फोल्डिंग के लिए हमने मार्क लगाए थे। अब देखिए इस साइड हम आ जाते हैं, जो हमने एक्स्ट्रा यहाँ पर ढाई इंच कपड़ा रखा हुआ था बैक पल्ले पर, तो उसको हमने इस तरीके से जो है इसका आसन बढ़ाना होता है। ये देखिए इस साइड से बिल्कुल इसको मिला देंगे और दूसरे साइड से इसको इस तरीके से तिरछा हम मार्क कर लेंगे। और अब देखिए जो फ्रंट हमारा आसन था वो भी हमारा बड़ा था थोड़ा सा, क्योंकि 12 इंच ही हमने लिया था, तो 12 इंच हमारा फ्रंट आसन बड़ा हो जाएगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसको पौना इंच के आसपास मैं इसको कम कर दूंगी, ठीक है, आप एक इंच भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको डाउन कर देना है फ्रंट आसन को। अगर हम फ्रंट आसन को डाउन नहीं करते हैं तो उसमें क्या होता है कि जो आसन हमारा बड़ा होता है और आगे से फिर जो है हमारी पैंट उठी उठी रहती है, तो वो दिखने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। तो इसलिए हमने फ्रंट आसन को डाउन करना चाहिए और बैक वाले जो आसन है उसको हमने बढ़ाना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और अब देखिए इसकी कंप्लीट कटिंग हमारी हो गई है। और अगर फ्रेंड्स इसमें आप प्लेट्स वगैरह डालना चाहते हैं तो आप इसका जो हमारा फ्रंट पार्ट है इसका सेंटर करते हुए कमर का और उसके बीच सेंटर में आप पाँच इंच के यहाँ पर प्लेट्स लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने इसमें कोई प्लेट वगैरह नहीं लगानी थी तो इसलिए मैंने आपको नहीं बताई है। तो कंप्लीट कटिंग हमारी यहाँ पर हो गई है। फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ अगली वीडियो में एक और नई वीडियो के।